अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ Hina Ahmad. आप सब लोग कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक होंगे, खैरियत से होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, लेकिन बहुत ज़्यादा सब लोग थक चुके हैं, फैमिली के साथ आए हुए हैं। हम लोग पहले मरी गए, मरी से islamabad, islamabad के टूर कर रहे हैं डिफरेंट जगहों के। और ये है Lok virsa heritage museum, ये बहुत ज़्यादा फेमस है, बहुत ज़बरदस्त यहाँ पे जो है हमारा विरसा है पाया जाता है। मैं आपको वो सब दिखाऊंगी एक एक करके और आप लोग भी देखिएगा और बताइएगा आपको कैसे लगे। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे like and subscribe my channel. Okay, मैं आपको अब साथ साथ दिखाती हूँ। ओके, मेरे साथ चलिए, आ जाए, चलते हैं।
ओके जी, तो मैं आपको जो islamabad में मौजूद हूँ, ये Lok virsa है, जैसे मैंने आपको बताया है, बहुत ही खूबसूरत जगह है। ये इसकी बाहर से एंट्रेंस है, ये देखें कितना खूबसूरत है। इस तरह लग रहा है जैसे कि ये कोई रियल ही बैठा हुआ है। और एक दफ़ा तो मैं चौंक ही गई, शायद कोई आदमी आया और इसमें चढ़ा है, तो वाकई कोई टांगा टाइप जैसे पहले चलते थे बहुत पहले, तो मैंने कहा शायद वही है, लेकिन जब मैंने गौर से देखा तो ये वाकई सब ये यानी कि उन्होंने मसनूई आर्टिफिशियल बनाए हुए हैं ये स्टैचूज़ और ये सारी। आप लोग खुद देखेंगे इतना रियल है। और मैं खुद देख के मैंने फ़र्स्ट टाइम ये देखा है। islamabad तो बहुत बार गए हैं, लेकिन Lok virsa जो है ना, मैं फ़र्स्ट टाइम गई हूँ अपने इन लॉस के साथ। उन्होंने पहले देखा हुआ था, लेकिन वो मेरी खातिर मुझे दिखाने के लिए ही वो जो है ना मुझे Lok virsa लेके गए थे कि आप भी देखें। वो पहले भी देख चुके थे। तो इस ये हमारा मरी के बाद का जो टूर था ना, आ, मरी से वापसी पे, तो हमने islamabad स्टे किया था। तो islamabad की ये सारी फुटेज है। तो आप देखेंगे ये सारी वीडियो, मैं हैरान हुई। ये देखें जैसे काउज़ हैं, ये बफेलोज़ कह लें, क्या फाइटर बुल फाइटर्स हैं, और कितना रियल लग रहा है, बहुत ज़्यादा इमेजिनरी से भी ज़्यादा अपवर्ड्स हैं ये चीज़ें। बहुत अमेजिंग थी। अभी तो मैं अंदर जाके आपको दिखाऊंगी तो आप उससे भी ज़्यादा हैरान होंगे कि ये अंदर से कितना ही ज़बरदस्त है। ये देखें, ये मैंने पहले बाहर से देखा तो मुझे ना देखना चाहती थी कि यार ये करीब से कैसे है, तो फिर मैं इसके खुद करीब आके इसको देखा है। बुल कार्ट इसको लिखा हुआ है उन्होंने, बुल कार्ट। और ये देखें जैसे पुराने ज़माने में जो हमारा विरसा था उसको उजागर करते हुए जैसे किसान या ये इसको लेके चलते थे बुल कार्ट को। और जो आदमी है वो भी इतना ज़्यादा रियल लग रहा है, और बिल्कुल ही इस तरह उनको कपड़े और इस तरह उनका स्टैचू बनाया हुआ है जो बिल्कुल ही रियल लग रहे हैं। तो ये अमेजिंग सा जो था ना क्लिप, मैं भी चाहती थी कि मैंने ये वीडियो इसलिए बनाई थी कि मैं आप लोगों से ज़रूर शेयर करूं, आप लोग भी देखें ये कितना खूबसूरत है। ये देखें, ये जो पहले टांगा थे, जैसे हॉर्स के जो हेयर लगे हुए हैं, जो ऊपर बैठे हुए हैं, जो जिसको लोग पहले भाई कहते थे <laughs> अंकल कहते थे या बड़ा वो जो भी कहते थे, वो भी बिल्कुल रियल लग रहा है। ये देखें बिल्कुल इसके जो है ना, ये दाऊद है जी, दाऊद देखिए इंजॉय कर रहा है कैमल के स्टैचू के साथ। ये अब्दुल हादी खड़े हैं, कुछ उनके कज़न्स उनके साथ हैं। तो जी बड़ा इंजॉय किया बच्चों ने सबने मिलके। इसको देख के वो हैरान हो रहे थे कि मम्मा ये रियल है, ये रियल है। मैंने कहा हाँ जी बेटा ये सब रियल चल रहा है, बहुत अच्छा है। तो इन लोगों ने भी बहुत इंजॉय किया। आप यकीन करें ये मेरा क्लिप एक बहुत छोटा बनेगा जितनी ये जहाँ पे अंदर और बाहर ये इसका व्यू था, इसकी लोकेशन थी। लेकिन पता नहीं किस तरह मैंने इसको जो है ना शॉर्ट करके तो आपको दिखा रही हूँ कि कितना मैंने शॉर्ट करके इसको मिनिमाइज़ किया है और आपको शो करवा रही हूँ। लेकिन अगर देखने को तो ये इसकी तो एक पूरी तीन घंटे की भी एक वीडियो बनती है ना तो शायद वो भी कम है। इसके बारे में लिखा हुआ है द नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ, ये जो Lok virsa है इसके बारे में लिखा हुआ है कि हमारा ये जो है ना heritage है, हमारा ये virsa है ये हमारा। तो सिक्योरिटी का भी बहुत अच्छा अरेंज था, बहुत अच्छे कैमराज वगैरह लगे हुए थे, सिक्योरिटी बहुत ज़बरदस्त थी यहाँ पर। बैग्स वगैरह के हमारा करते रहे हैं चेकिंग वगैरह, बहुत अच्छा रहा है सब, ठीक है।
अगर अंदर कुछ हो गया तो फिर
बस। और ये देखें ये लेडी जो था ये मेरे बैग भी चेक कर रही थी, तो मैंने कहा चलो इसकी भी वीडियो बना लेते हैं।
बूढ़ों को तो हो जाता बेटा।
तो फिर जी अंदर से जो है ना ये देखें ये, ये सारा जो है ना बहुत ही ज़बरदस्त औसम चलता आ रहा है अंदर, तो बहुत ज़बरदस्त है। ये यूनिक सी एंटीक सी चीज़ें हैं। और ये देखें ये मिरर जिसको हम ड्रेसिंग टेबल कहते हैं अब, ये देखें कितना एंटीक सा बनी हुई स्टाइल इतना एंटीक है। और ये संदूक, ये बंदूक, ये चीज़ें, इसमें कुछ प्याले, कुछ ग्लास।
ये ताले भी अहमद। हाँ जी, तो
इसके बाद मैं आपको एक और ज्वेलरी शॉप दिखाती हूँ। इसमें भी बहुत एंटीक चीज़ें पड़ी हुई हैं। मैं तो देखकर हैरान ही रह गई हूँ। कैप्स हैं तो वो इतनी जैसे कायद आज़म की टोपी टाइप, जैसे ईरानी कैप्स हैं, जैसे हैट्स हैं यहाँ पर। यानी कि इस एक शॉप में मैंने बहुत ही यूनिक स्टाइल की कैप्स देखी हैं जो हमारा विरसे को उजागर करती हैं। ज्वेलरीज देखें, जैसे पुराने ओल्ड फैशन ज्वेलरी है, लेकिन आज भी बहुत ही ज़बरदस्त मानी जाती है। बहुत से लोग इसको पहनना पसंद करते हैं, यूज़ करना। इनकी एंटीक में आता है ना, ये सारी एंटीक ज्वेलरी है। बहुत ज़बरदस्त, बहुत खूबसूरत, बहुत बहुत देखें इनको कुछ फ़ोटोज़ भी लगाई हुई हैं। ये देखें ड्रेसेस आगे से मैं आपको दिखा रही हूँ। ये सारी जो है ना आप देखते जाएँ, मैं आपको दिखा रही हूँ। और ये इतना खूबसूरत लग रहे हैं। ये देखें डेकोरेशन पीसेस और इतने खूबसूरत बने हुए हैं। और देख के भी इंसान जैसे वाकई कहते हैं ना कि एंटीक चीज़ें हैं, तो वो हैरान रह जाते हैं कि ये आ, कितना ज़बरदस्त चल रहा है, इतना खूबसूरत लग रहा है ये सब। देखें आप लोग भी, आपको कैसा लग रहा है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ज़रूर मेरी वीडियो शेयर कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये Lok virsa का जो सफ़र है आपको किस तरह लग रहा है। ये देखें इवन के पिक्चर्स भी इतनी ज़बरदस्त थी, इतनी बड़ी बड़ी थी, इतनी फुल फुल यानी कि पूरी वॉल्स पे थी। वीडियो में शायद आपको पता ना चल रहा हो। ये देखें, ये देखें, ऐसे लग रहा है कोई असली आदमी बैठा हुआ है, सिंधी स्टाइल में, पुराने स्टाइल में। डॉग नीचे है चारपाई के, और यानी कि अजीब सा लोग बैठे हुए हैं, कोई खाना खा रहे हैं, कोई बैठे हुए हैं। जैसे सीनरी पीछे बहुत प्यारी लगाई हुई है। और ये हट सा बना हुआ है जिसको झोंपड़ी कहते थे, झोंपड़ी कह लें या क्या उनका कच्चे गांव के जो घर होते थे मिट्टी के, वो उस तरह के बने हुए हैं।
और ये देखें, और ये देखें क्रो बैठा है, नीचे आप लोग बैठे हैं मिट्टी के घरों में। ये देखिए इतना यूनिक सा लग रहा है, मैं आपको एक्सप्लेन नहीं कर सकती वर्ड्स में, यानी कि जब तक इंसान की खुद आंखें नहीं ना देखती तो उसको वो चीज़ बिलीव नहीं होती कि ये कितना खूबसूरत है, कितनी ज़बरदस्त चीज़ें हैं। तो आगे चलते हैं, आगे चले मेरे साथ। ये बहुत बड़ा था, हमें तकरीबन देखते ही देखते हमें और तकरीबन दो से तीन घंटे जो है ना हमें इसको घूमते घूमते ही लगे हैं। तो ये जो समझ ले वीडियो जो है ना मैंने आपको दिखाने की तो पूरी कोशिश की है, लेकिन कुछ कटिंग की है, कुछ शॉर्ट में आपको जल्दी जल्दी में करके दिखाया है, क्योंकि मेरी वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती, इस वजह से ज़रा शॉर्ट करके दिखा रही हूँ। ये देखिए ट्रीज़, ये आदमी बैठा है चारपाई पे, यानी कि क्या हमारा जो ओल्ड था, जो गाँव का स्टाइल था वो इसमें दिखाया गया है। आगे मैं आपको दिखाऊंगी कि इसमें हीर रांझा, ये देखें आ ही गए हैं, हीर रांझा बैठे हुए हैं। देखें स्टाइल उनका, उनकी जैसे क्लोथ्स थे, उनकी पूरी हिस्ट्री यहाँ पर लिखी हुई थी, शायद आपको भी नज़र नहीं क्लियर आ रही होगी। तो ये हीर रांझा स्टाइल में सारी हिस्ट्री उनकी लिखी हुई है, उनके बारे में सब, उनका पूरा जैसे वो ट्री के नीचे, दरख्त के नीचे बैठते होंगे, उनके साथ जो है ना मुर्गे, तितर बटेर और ये सस्सुई पन्नों, और ये जो हमने स्टोरीज़ पहले सुनी हुई हैं हमारी विरासत की पुरानी ओल्ड जो थी, वो सब जो थे ना उनके मॉडल्स बना के उन्होंने रखे हुए थे और बिल्कुल रियल लग रहे थे ये सारे। ये देखिए उनका जो हेयर स्टाइल होता होगा, ये देखिए इनकी भी सस्सी पन्नों की जो है ना डिटेल आ रही है यहाँ पर कि वो वो किस तरह बैठते थे। देखिए पीकॉक बना हुआ है, बड़ा ज़बरदस्त सा एक मोर बना हुआ है। और ये देखें ये आगे हीर रांझा सस्सी पुन्नू और वो महिवाल और ये सारा कुछ जो है ना, ये सारा इनके बारे में डिटेल आगे जाते जाएंगे तो इनके बारे में सारी डिटेल भी लिखी हुई है। और वो जिस जगह पे जिस तरह से मिलते थे, वो जिस जगह बैठते थे उनकी जिस ग्राउंड में, सराउंडिंग्स में, उस तरह उन्होंने सराउंडिंग्स भी बनाने की कोशिश की हुई है। ट्रीज़, पीकॉक्स, यानी कि अगर एनिमल्स हैं तो एनिमल्स का भी वो देखें, ये औरत देखें मशीन चला रही है, कोई कोई हार्ट टाइप ही होगी, ये देखें, और लस्सी रखने वाली कुछ ऐसे, मतलब एकदम आपको लगेगा कि हैं ये क्या है, ये इतनी ज़बरदस्त चीज़ है। ये देखें एंटीक बर्तन पड़े हैं, ये कोई देखें आदमी बैठा है, और ये इनकी बैठे हुए नहीं है, ये सब जो है ना आ, ये बनाए हुए हैं, मसनूई चीज़ें हैं, आर्टिफिशियल हैं, मसनूई तरीके से बनाए हुए हैं। तो ये बड़े ज़बरदस्त लग रहे हैं। देखें ये क्या कहेंगे, मुझे तो इसका नाम भी नहीं लेना आ रहा, आ, ये क्या है मुझे नहीं पता चल रहा, ये शायद हम इसको तंदूर कहेंगे या क्या, व्हाटएवर आप बताएं इसको क्या कहेंगे, मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा ये क्या चीज़ थी। सो ये नहीं कि जो भी था ये ओल्ड विरासत को लेते हुए देखें डोर्स की कारीगरी, आर्ट वर्क देखें कितना ज़बरदस्त है, माशाल्लाह बहुत अच्छा बनाया हुआ है। इसमें आके मोती, ज्वेलरीज और एंटीक्स, लैंप्स और ये डेकोरेशन पीस हम जिनको कहेंगे पता नहीं वो लोग किस लिए यूज़ करते थे, लेकिन देखें हाथ की कारीगरी वॉल्स के ऊपर।
ये वास सा पड़ा हुआ है और ये देखें कितने खूबसूरत है क्लॉक्स और ये सारे एंटीक जो है ना चीज़ें बहुत ही खूबसूरत लग रही हैं और बहुत ही यानी कि इन्होंने किसी मेहनत करके ये बनाया हुआ है, लेकिन हमें इनको टच करने की इजाज़त नहीं होती। कुछ शीशे के बॉक्स में और कुछ नहीं भी। देखिए बकरी कितनी प्यारी लग रही है, मेरा बेटा तो यहाँ से हिल ही नहीं रहा था दाऊद, वो यही कह रहा था कि मम्मा ये मेमे तो रियल है, मम्मा ये है वो है। तो बस ये बहुत ज़्यादा प्यारी चीज़ें लग रही थी, खूबसूरत बहुत ज़्यादा और बिल्कुल रियल लग रही थी। देखिए माँ बैठी है साथ बेटी और यानी कि इस तरह का लुक दे रहे हैं, बिल्कुल एक फैमिली लुक जो एक घरों में लोग बैठते हैं जिस तरह ये ये एक आदमी खड़ा हुआ है और इनकी भी लिखा हुआ था कुछ इनके बारे में, तो आप लोग खुद देख रहे होंगे। और इसकी सफाई का भी इतना ख्याल रखा जा रहा था, बहुत अच्छा ना। मैं तो कहती हूँ आप लोगों को एक बार अगर islamabad जाते हैं ना तो ये नहीं कि आप फैसल मस्जिद चले जाएँ, माशाल्लाह वो भी अच्छी चीज़ है, देखने के लायक है। और ज़ाहिर बात है मस्जिद तो हमें देखनी ही चाहिए कि एक बहुत ज़बरदस्त जगह है। लेकिन मॉल्स में भी हम लोग जाते हैं, ठीक है, लेकिन आप एक बार यहाँ पर ज़रूर विज़िट करें। एक मैंने आपको दामन कोह का दिखाया, उसका भी ऊपर से नाइट व्यू तो बहुत ही औसम था, बहुत ही अमेजिंग था नाइट व्यू दामन कोह का। आ, तो इसका भी जो है ना आप एक बार ज़रूर विज़िट कीजिएगा। इसको तो हम ज़ाहिर बात है मॉर्निंग में करेंगे, तो आप इसका भी विज़िट ज़रूर कीजिएगा। जो हमारी फैमिली के इंसिस्ट करने पे हम वहाँ पर गए थे, वरना वैसे हमारा कोई प्लान नहीं था। ये देखिए आदमी जैसे आ, क्या कहते थे, मुंशी कहते थे, मुंशी टाइप बैठा हुआ है और उसके ऊपर भी लिखा होता है, देखो पेपर्स रखे हैं, जैसे वो अपना कैलीग्राफ यानी कि अपना काम कर रहा है कोई। और एलईडीज़ लिखी थी इनकी इन्हीं के बारे में जो चल रहा था वहाँ पे, जगह जगह पर एलईडीज़ थी। ये एक औरत बुरखे में बैठी है और ये अपना कोई ना क्या कहते हैं सोने वगैरह का काम करवा रही है। और उसके साथ जो आदमी है ना, मैं आपको वो भी रिव्यू करवाऊंगी। मैं इसको सारा आपको दिखाती कि ज्वेलरी शॉप बनी हुई है ये ना, जैसे पुराने जब वक्तों की होगी कोई ज्वेलरी गोल्ड की, तो वो अपना जैसे तराजू वगैरह जो गोल्ड का होता है, यानी कि वो जो पैमाइश वगैरह करते हैं उसके लिए चीज़ें पड़ी हुई हैं। तो ये सारा मैं तो खुद अब आपको बता रही हूँ, तो मुझे खुद <laughs> रिव्यू हो गया है। मैं एक्चुअली घर आ चुकी हूँ और मैं आपको घर आने के बाद ही इसका रिव्यू दे रही हूँ और वीडियो बना रही हूँ, क्योंकि रिलैक्स होकर बनाने वाला था, काफ़ी लॉन्ग और लेंथी है ये। तो ये देखें आर्ट वर्क वॉल्स का, दीवारों का, और ये सारा जितने भी ये चीज़ें हैं, बहुत माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त लगा है मुझे। आपको किस तरह लगा है तो आप भी मुझे लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, कमेंट कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा। और ये आगे जो है ना यहाँ से यहाँ से स्टार्ट हो गया हमारे जो है ना ओल्ड म्यूजिशियंस, उसके बारे में बताया गया है। इसके स्टैचूज़ जो पुराने पुराने बहुत फेमस थे उनके नाम भी लिख के बाकायदा यहाँ पे लिखा गया और उनके मुताबिक ही उन्हीं की यानी कि उनको ही ज़िंदा करते हुए, यानी कि उनको याद में उनकी ताज़ा रखते हुए उनके हवाले से जो है ना ये स्टैचूज़ बने हुए हैं। तो आपको ये किस तरह लग रहे हैं आपने मुझे ज़रूर बताना है। आपको जो पहले गए हैं वो लोग भी ज़रूर बताइएगा, जो पहले यहाँ पर नहीं गए। और अगर किसी को मेरी ये वीडियो अच्छी लग रही हो, ये देखें जान ली और ये इन सब के नाम जो सिंधी थे, जो जैसे भी जो फेमस थे ना हमारे मौसीकार गुलूकार और।
उन सब के स्टैचूज़ यहाँ पे बने हुए हैं। देखें ये किस तरह हैं। पता नहीं आपको मेरी वीडियो बोर लग रही है, अच्छी लग रही है। वैसे यकीन करें मुझे तो बहुत इंजॉय किया मैंने यहाँ पर जाके। और इसके साथ जो लेडीज़ सिंगर्स थी उनके बारे में भी लिखा हुआ था, वो भी एक फ्रंट पे थी, एक साइड पे थी। और ये कुछ लिखा हुआ है, कोई जो सैयद घराने थे उनके बारे में लिखा हुआ है कुछ, यानी कि जैसे ये देखिए अब उनके इंस्ट्रूमेंट्स लगे हुए हैं एक साइड पर, जो जो यानी कि म्यूजिशियन म्यूज़िक वाले इंस्ट्रूमेंट होते हैं ना जो पहले यूज़ करते थे वो, तो वो एक साइड पर लगे हुए हैं। बांसुरी और वो क्या क्या कहते हैं, बीन, और मुझे तो इन चीज़ों के नाम भी नहीं आते, लेकिन ये पता ज़रूर है कि ये ना ओल्ड जो थे ना इस तरह के यूज़ होते थे इंस्ट्रूमेंट्स म्यूज़िक के लिए और गायकी के लिए। ये देखिए आगे ये तार उसके सही कर रहा है, कितना खूबसूरत लग रहा है। और देखिए किस तरह बैठे हुए हैं और किस तरह बैठकर जो है ना इसकी तार ये सही कर रहे हैं और तार को तार तार होने से बचा रहे हैं। <laughs> सॉरी। तो जी आगे देखते हैं जी अब कितना आपका और है। मैं इसको ना टू पार्ट्स में करके दिखा रही हूँ। इसका ज़रूर मैं एक और पार्ट भी आपको ज़रूर शेयर करूँगी, क्योंकि मेरी वीडियो इस तरह बहुत ज़्यादा लेंथी हो जानी थी। तो मैं आपको इसके ना एक और पार्ट भी ज़रूर सेंड करूँगी, आपको शो करवाऊँगी सारा कि क्या है। ये समझ लें हमारा अभी हाफ़ भी नहीं हुआ था जितना मैंने आपको दिखाया। और यहाँ पे फिरना और चलना और इस सबको देखना, तो इतना हमने इंजॉय किया हमें, लेकिन बिल्कुल एहसास नहीं हुआ कि हमें दो ढाई घंटे या तीन घंटे जो है ना हमें यहाँ पर हो चुके हैं। तो बिल्कुल भी एहसास नहीं हुआ, बिल्कुल भी पता नहीं चल रहा था। तो <laughs> सॉरी। सो जी ये देखें, इवन कि इतने रियल लग रहे थे कि मैं आपको एक छोटी सी बात बताती हूँ कि हमारे लिए देखिए ताजिकिस्तान का फ़ैशन, उनका लुक बड़ा ही ज़बरदस्त कपड़े पहनाए हुए थे लड़कियों को, लड़कों का जो स्टाइल था और जो लेडीज़ का स्टाइल तो मुझे बहुत अच्छा लगा है, बहुत प्यारा स्टाइल के थे। और जी जिन जिन हमारे जो सूबे हैं उनके बारे में उनकी तारीख़ है, उनके लिहाज से उनकी जो है ना ड्रेसिंग्स वगैरह थी वो उधर दिखाई गई थी, उनके ड्रेसेस यहाँ पे दिखाए गए थे, ख़वातीन की, लेडीज़ के, जेंट्स के, ये सारे वहाँ पे थे। बहुत खूबसूरत लग रहे थे, यकीन करें कि एंटीक वर्क था। और वाकई जैसे पहले दबके के काम वाले कपड़े और इस तरह के कपड़े होते थे, तो वाकई ही वो बहुत खूबसूरत जो पुराना होता था ना वो स्टाइल तो अब रहा ही नहीं है। तो पुराने स्टाइल के जो कपड़े होते थे ना वो बहुत प्यारे ड्रेसेस जो थे वहाँ पे हैंग आउट थे और अच्छा लग रहा था बहुत ज़्यादा।
अहमद आप उतार लो, बनाओगे वीडियो?
कि देखिए हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के थे पीसीस थे जो वहाँ से हमें चीज़ें निकली थी, बरामद हुई थी, ये उनकी भी यहाँ पर ला के रखे हुए हैं। ज़ाहिर पता है हेरिटेज विरसा है, यानी कि हमारा विरसा है, विरासत वाली Lok virsa है, तो यहाँ पे जो है ना ओल्ड जो चीज़ें थी, एंटीक चीज़ें थी, वो यहाँ पर रखी हुई हैं।
अहमद आप बना लो।
ये सब एंटीक्स हैं। आपको Pakistan में
क्या कह रहे हैं अहमद आप? क्या हुआ बाइक का? है
या दुनिया भर में कहीं पर भी ये चीज़ें जो है ना नज़र नहीं आएंगी।
बाइक का है?
जी तो मैं आपको थोड़ा थोड़ा दिखा रही थी दिखा रही थी वहाँ की भी आवाज़ कैसे गूंज रही थी। हमारी बहुत ऊँची ऊँची दीवारें हैं, बहुत अच्छा है डॉट्स की और लोकेशन और ये सब इतना खूबसूरत लग रहा था और बहुत ज़बरदस्त। यहाँ पे जो था फॉरेनर्स भी बहुत ज़्यादा आए हुए थे, फॉरेनर्स भी थे, जैपनीज़ भी थे यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा हमने उनको भी देखा, वो भी इस चीज़ को देखने आ रहे हैं और हम मैं ये सोच रही थी कि मैं ही अब लाइफ में फ़र्स्ट टाइम इधर देखने आई हूँ और देखिए यहाँ पे फॉरेनर्स यहाँ पे आते हैं तो वो हमारा ये विरसा देखने को तरस रहे होते हैं और वो यहाँ पे ज़रूर विज़िट करते हैं और कोई एक दो फॉरेनर नहीं थे, काफ़ी ज़्यादा फॉरेनर्स यहाँ पर थे जो यहाँ पर घूम रहे थे, काफ़ी इंजॉय कर रहे थे, पिक्चर्स ले रहे थे।
अलादीन के चिराग। क्या है? कौन सी है? गजनबी चिराग। केड़ा बाहुबली। कौन सी चिराग मम्मी? ये चिराग नहीं पड़े हुए। ये दिन निकलती है
अब वो भी पाकिस्तानी स्टाइल में अगर वो Lok virsa देखने आए थे ना तो वो ये नहीं कि वो अपनी जीन्स या टी शर्ट्स वगैरह पहन के आई थे, वो बिल्कुल उनका वो देखने के बाद पता चल रहा था ये फॉरेनर्स ही आए हुए हैं यहाँ पे, यानी कि वो भी सलवार कमीज़ के अंदर ही ड्रेस्ड अप थी वो लेडीज़, ठीक है।
ये क्या करते थे चिरागों में?
तो बहुत अच्छा लग रहा था उनके बच्चे चीज़ें देख के और वो बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हो रहे थे हम लोगों से। शायद हम लोग अपने आप से इतना अब इम्प्रेस नहीं होते, अब हमें दूसरे बाहर के लोग ज़्यादा इम्प्रेस करते हैं, लेकिन हमें अपने लोगों से इम्प्रेस होना चाहिए, अपने विरसे से इम्प्रेस होना चाहिए। इसको भी अपने बच्चों को ज़रूर दिखाना चाहिए कि आखिर ये हमारा विरसा है, ये हमारी हकीकत है और यही है जो सब कुछ है और यही है लोग जो लंबी ज़िंदगियाँ पाने वाले थे।
कौन?
ये नहीं कि हम जैसे लोग जो इतना ज़्यादा काम नहीं करते या इस तरह की सादा ज़िंदगी नहीं गुजारते, स्पेशली ये कि सादा ज़िंदगी गुजारने वाले लोग जो थे वो लंबी उम्रें पाते थे।
ये लोग गुस्से में रहते थे।
इतनी इतनी एजड हैं जो काम कर रहे हैं, बाबाज बनाए हुए हैं, देखें कितने कितने जो है ना ओल्ड मैन है और ये देखें बाल भी सफ़ेद है और इतना ज़्यादा मुशक्क़त वाला काम देखें पत्थरों पे रखी हुई है ये मटकी वगैरह और ये सारे घड़े वगैरह, उसकी कारीगरी इतनी खूबसूरत दिखाई हुई है। और ये पहले वाले लोग मेहनती थे बहुत ज़्यादा और अब हम जो भी हम कहते हैं डिज़ाइन है, डिज़ाइन कोई बात नहीं, हम कंप्यूटर से निकाल लेते हैं, हम कोई बात नहीं, जो भी आर्ट वर्क है वो हम जो है ना कंप्यूटर से डिज़ाइनिंग करके जस्ट प्रिंट आउट करते हैं और जस्ट अब इतनी आसान हो चुका है, प्रिंट कर लें जी, कप पे प्रिंट कर लें, कहीं पर भी अपनी वॉल्स पे, अपनी कहीं पर भी हम वो जो है ना जो डिज़ाइन चाहते हैं वो हमारे हर जगह हम प्रिंट आउट कर लेते हैं।
पिक्चर्स आप लो दो।
लेकिन यहाँ देखें इतनी ज़बरदस्त, ये देखिए अगर घड़ा भी रखा तो छोटा सा लेके एक बड़े तक हम इंसान सोचते रह जाएं यार ये छोटा और इतना बड़े तक का क्या ताल्लुक था, लेकिन खूबसूरती बनाई हुई है। यही तो यानी कि सारी खूबसूरती है जो उन्होंने बनाई हुई है, क्या सोच के उन्होंने आर्ट वर्क किया है, इतना एंटीक, इतना खूबसूरत माशाल्लाह। और ये देखिए ये तारीख के हमारे जो थे हीरोज़, मैं तो इनको हीरोज़ ही कहूँगी, इकबाल, अल्लामा इकबाल और ये जितने भी सारे यहाँ पर बनाए हुए हैं, तो ये सब के सब जो थे ना हमारे सुपर हीरोज़ ही थे, जिसकी वजह से हम एक आज़ाद मुल्क में रह रहे हैं। अब ये देखें जी, मेरी वीडियो जो है ना मैं ख़त्म करने वाली हूँ, क्योंकि मैं आपको एक और पार्ट इसका ज़रूर दिखाऊँगी। आपको ये वीडियो कैसी लगी है सो मुझे आप ज़रूर बताइएगा। मैं आपको इसके बाद में करूँगी, आप लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। ज़रूर like and subscribe my channel, okay. और आपको इस तरह की और भी अच्छी वीडियोस आती रहेंगी और आपको अच्छा लगेगा ये देखकर। और आप ये देखें, आ, साथ साथ मैं आपको थोड़ा सा बताती जा रही हूँ कि ये देखें और भी ये फ्लेक्सेस लगी हुई थी यानी कि दीवार पे, और यानी कि बहुत अच्छा चीन शारा है, रेशम और चीन की जैसे वो जो ड्रैगन को वो करते हैं ना बहुत ज़्यादा पूजा टाइप करते हैं जो भी है। तो ये देखें सारा बहुत अच्छा बनाया हुआ था, बहुत ज़बरदस्त लग रहा था, आ, रियल के लग रही थी हर चीज़, ऐसे लग रहा था कि बिल्कुल ही तस्वीर से निकल के बाहर आ रही चीज़ें।
हिम्मत करते हैं एक एक चीज़ को भी करने ना। एक से।
ये जो स्टैचूज़ तो इतने रियल लग।